यदि आपको एक ऐसा एप कतलासा है जो text to voice में convert करें तो ये वीडियो आपके लिए ही है तो बीना time waste के चलो चलते हैं वीडियो श्टार्ट करते हैं और आप भी बीना skip के वीडियो continue देखे तो सबसे पहले play store पर जाएंगे play store पर जाके यहां से एक डाउनलोड करेंगे text to speech text to speech यहां पर लिखेंगे सर्च वार में तो चलो लिख देते हैं text to speech लिखकर सर्च करेंगे सर्च करने के बाद उपर से चार नमर पर जो आ रहा text to speech TTS इसे डाउनलोड करेंगे इसका rating 4.7 है और 5.1 नमभी कहीं है तो चलो इसे डाउनलोड कर लेते हैं इसका link में description में भी दे दूँगा अब वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो यह डाउनलोड हो रहा है औरा सब वेट कर लेंगे आपके net के हिसाथ से डाउनलोड होगा इतना स्पीड आपका net चलेगा वह अतना जल्दी फास्ट डाउनलोड होगा तो यह डाउनलोड हो चुका है आप इसे open करते हैं देखते हैं यह अपगेट करने के लिए बोला हम अपगेट नहीं करेंगे इसे कार देंगे यहां से यह direction दे रहा अडियो बूक यह सब बताएगा तो हम इसे इसे skip कर जाते हैं तो मैं यहां से skip कर जाते हैं इसे skip करने के बाद यह पर start हो चुका है यहां सबसे उपर language choose करने के लिए दिया गया है यहां मैं click करूंगा यहां पर मैं English choose करता हूँ आपको जो भी language चाहिए वहाँ पर click करें किलिक करता हूँ तो यहां पर आपका आ चुका है रहां बाइस चूज करने के लिए आपको किस भईस में चुछिए तो हम यहां से select कर लेते हैं यहां पर जो भी पसंद मैं उसे select करें यहां पर आपको 13 वाइस में मिलेगा यहां जो भी आपको पसंदो उसे चूज कर सकते हो तो मैं चलो एक चूज कर लेता हूँ आप देख सकते हो इस अब अलग अलग वोईस में है चलो मैं दो नमबर चूज करता हूँ इसे डण करेंगे आहां से यहां पर इंटर करने के लिए बॉलड़ा है यहां कुछ लिखेंगे जो आपको लिखना हो चलो मैं कुछ लिख देता हूँ अब इसे एस पीकर पर क्लिक करेंगे यहां जो बीच में सेंटर में दिया गया है अब एक अटोमेटिकली बोलेगा जो भी आप लिखे होंगे अब देख सकते हैं यह बोल रहा है जो भी आप लिखेंगे वो बोलेगा चलो कुछ और चेंज करके देखते हैं तो यहां पर चेंज करके देखते हैं वेर आर यह गोईंग हमने लिखा देखते हैं डम सही बता रहा और आप यहां से फिर से चेंज करते हैं वोईस चेंज करके देखते हैं यहां सर से दूसरा móاز फोल करते हैं अब इसे डान करते हैं अब इस्थे क्लीक करते हैं देखते हैं अब देख सकते हो बवाइस चेंज हो चुका है उसके नीचे control अडियो डिया है यहां से आप speed जितना पर चाहे उतना पर set कर सकते हैं और उसके नीचे speed है speed आप high low भी कर सकते हैं जितना पर आपको अच्छा लगे उतना पर आप set कर सकते हैं उसके नीचे volume भी है volume आपको जो भी चाहिए उतना पर आप set कर सकते हैं और यदि reset करना हो तो reset का भी button दिया है, reset पे click करते ही जितना पे पहले था उतना पे आ जागा, तीनों में दिया गया है, अलग-अलग reset पे click करेंगे और जितना पे पहले था उतना पे आ जागा, उसके नीचे फिले फ्रो में स्टार्टिंग दिया हुआ है तो हम फिले फ्रो में स्टार्टिंग पर ही रखेंगे और इसमें सबसे मज़े की बात तो यह है कि उपर जो भी लिखेंगे आप उसे सेब करना चाते हैं तो सेब भी कर सकते हैं चलो मैं इसे सेव करता हूँ जैसे जैसे हमने लिखा है वे रारे गोईंग के हम अडियो में सेव करना चाहते तो नीचे दिया गया है ये सेव का बटन दिया गया है सेव पे क्लिक करेंगे ये अडियो सेव हो जाएगा यहां मैं इलाव कर दूगा इलाव करने के बाद यहां तो आप जो भी करना चाहिए कर सकते हैं कोई प्रॉलम नहीं है तो मैं सो सेफ्ट फाइल पर क्लिक करता हूँ उसे क्लिक करते हैं यहाँ पर मेरा बता रहा आपका अडियो कहाँ पर है आप देख सकते हैं यहाँ से क्लिक करके मैं प्ले भी कर सकता हूँ इसे play करके देखते हैं आप देख सकते हैं यह audio बन चुका है तो चलो इसे मैं बैक करता हूँ और देखते हैं यहां पर paste का भी option है अब जो भी coffee paste करने चाहिए वो कर सकते हैं चलो मैं इसे copy करके paste करता हूँ देखते हैं होता है नहीं जैसे यहां पर क्लिक किया कोफी किया और इसे हटा देते और यहां पर मैं पेस्ट करता हूं आप देख सकते हैं पेस्ट हो चुका है और आप कहीं से भी पेस्ट कर सकते हैं फाइल से कहीं पीडियेप से लेकर आप पेस्ट कर सकते हैं कहीं से भी कोफी करके पेस कर सकते हैं इसके बाद यह इधर रहा दिकार अडियो भोग करेंगे करने के यहां से यहां एक और मजे जैसे यहां पर टेक्स्ट भी कर सकते हो और नीचे जो फाइल का और संदिया यह लेप्ट साइड में उससे किलिक करने करने आप यहां से PDF भी चूज़ कर सकते हो, आप किसी भी PDF को चूज़ करके उसे वाइस में convert कर सकते हो, तो चलो मैं एक PDF चूज़ करता हूँ, इसे प्रोसीड करेंगे, प्रोसीड करके अब मैं यहां से कोई एक PDF चूज़ कर लेता हूँ, तो चलो मैं यह चूज़ करते हैं, टें कर क्लिक करने के बाद आटोमेटी के बॉइस में चेंज हो जागा आप देख सकते हैं यहां पर इसमें जो भी लिखा था पीडियेप में वह यहां पर आ चुका है पर देखते हैं यहां पर देखते हैं यहां है इसे में बैक करने के बाद यहां पर देखते हैं इसके बाद दे रहा नीव पेज का दे रहा आप इस पे क्लिक करेंगे आपका नीव पेज आजागा यहां पे आप कुछ भी लिखना चाहे लिख सकते और यदि आप फाइल चूज करना चाहे पीडियेप तो वह भी कर सकते हैं तो इसे मैं नहीं करता हूं आप समझ चुके हो और यहां पे पीच सेलेक्ट करने के लिए दे रहा है यह स्पीड वैलूम भी दे रहा है आप यहां पे सेलेक्ट कर सकते हो अपने अंदार से आप देख सकते हैं यहां पे वैलूम भी है इसको रिसेट करना चाहे तो रिसेट भी कर सकते हैं यहां भी दिया हुआ है किए उतना आप यहां से क्लिक करके देख सकते हैं और आप चाहते हैं हिंदी टेक्स को वाइस में कंवर्ट करना वह भी हो जाएगा आप यहां से लंगवेश एक परीक्षन आवाज है यही एक परीक्षन आवाज है आप देख सकते हो वाइस अलग अलग है सारे वाइस डिप्रेंट है तो आपको जो भी पसंद हो आप चूज कर सकते हो चलो मैं 7 नमबर चूज करता हूँ और इसे डन करते हूँ डन करके यहाँ पर टेक्स बॉक्स में क्लिक करेंगे टेक्स बॉक्स में आपको जो भी लिखे ना हो लिखेंगे चलो मैं कुछ लिख देता हूँ मैंने लिखा क्या हाल है आप यहाँ पर स्पीकर पर क्लिक करेंगे क्या हाल है आप जो भी लंगवे चालते हैं उसे लीड़ कर और voice में convert कर सकते हैं चलो मैं कुछ हो ट्राइ करताहूng यहाँ पर मैं हिंदी को English text में tried करताहूं देखते हैं यह क्या बताता है क्या कर रहे हो आप देख सकते हो हिंदी भी बोल रहा और English भी बोल रहा आपको जो भी लंगवे चाहिए वो चूज कर सकते हो और इसे text को voice में convert कर सकते हो चलो अब back चलते हैं जैसे आप यहाँ कुछ भी लिख कर text to voice में convert करते हैं और यहाँ saved file से दिखा रहा अडियो वो file manager में भी होगा तो चलो मैं देखते हैं file manager में है नहीं है तो मैं file manager open करता हूँ उसके बाद phone storage पे जाओंगा पॉल पे क्लिक किया और देखते हैं यहाँ पे वो audio परा है नहीं परा एक सकते text to voice speech का यहाँ पे file परा हुआ है और इसे open करते ही मेरा file यहाँ पे आ चुका है मैं जो भी file का नाम दिये थे वो file यहाँ पे आ चुका है चलो इसको open करते देखते हैं वो ही है दूसरा है आप देख सकते हैं वो ही है आप यहाँ से audio share भी कर सकते हैं या edit में लेना चाहें किसी video में edit में भी ले सकते हैं यह study कर रहे है उसमें भी आप प्यूज कर सकते हो तो दोस्तो आपको यह video कैसा लागा like, share और subscribe करना ना बुले फिर मिलते हैं next video में